प्रिय छात्रों, आज अपने अध्ययन करेंगे Provident Fund के संबंध में, अर्थात भविष्य निधि के संबंध में। तो सबसे पहले जो बात आती है कि Provident Fund का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है भविष्य के लिए प्रबंध करना। Provident Fund योजना के अंतर्गत कर्मचारी के वेतन में से प्रति माह एक निश्चित राशि काटकर इस फंड में जमा करवाई जाती है। नियोक्ता भी एक निर्धारित रकम उसमें जमा करवाता है। इसके पश्चात ये संयुक्त राशि यानी कि कर्मचारी का अंशदान एवं नियोक्ता का अंशदान, यह राशि सरकारी प्रतिभूतियों में या पोस्ट ऑफिस में या बैंक में विनियोजित कर जाती है। कर्मचारी के नौकरी छोड़ने पर अथवा अवकाश ग्रहण करने पर इसमें एकत्रित राशि ब्याज सहित कर्मचारी को लौटा दी जाती है। यदि सेवा काल के दौरान कर्मचारी की मृत्यु हो जाती है तो ये रकम, ये राशि उसके कानूनी उत्तराधिकारियों को प्रदान की जाती है। तो बात आती है कि Provident Fund यानी कि भविष्य के लिए भविष्य निधि का प्रबंध करना, तो इसमें नियोक्ता का भी अंशदान होता है, कर्मचारी के भी अंशदान होता है। कितने तरीके का Provident Fund होता है वो देखना है। एक वैधानिक Provident Fund, statutory Provident Fund कहलाता है, जो कि Provident Fund अधिनियम 1925 के अंतर्गत आता है। साधारणतः इसके अंतर्गत सरकारी संस्थाओं, अर्ध सरकारी संस्थाओं, स्थानीय सत्ता, विश्वविद्यालय आदि को इसके अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। प्रमाणित Provident Fund यानी कि रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund आयकर अधिनियम में दी गई व्यवस्थाओं के अंतर्गत आयकर कमिश्नर द्वारा प्रमाणित Provident Fund इस श्रेणी में आते हैं। यानी कि जिनको आयकर कमिश्नर ने प्रमाणित कर दिया वो प्रमाणित Provident Fund यानी कि रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund कहलाएंगे। अप्रमाणित Provident Fund, unrecognised Provident Fund, जो वैधानिक Provident Fund अथवा प्रमाणित Provident Fund की श्रेणी में नहीं आते उन्हें अप्रमाणित Provident Fund कहा जाता है। साधारणतः ये फंड छोटे स्तर पर व्यापार करने वाली निजी संस्थाओं द्वारा रखा जाता है। तो बात आती है भविष्य के लिए प्रबंध करना, भविष्य निधि। अब बात आती है Provident Fund के संबंध में अंशदान जो होता है, ये कर्मचारी का अंशदान होता है, एक नियोक्ता का अंशदान होता है। किसका अंशदान कितना आयकर अधिनियम के तहत वेतन का भाग माना जाए, यानी कितना कर योग्य होगा, कितना कर मुक्त होगा, इसके संदर्भ में अपने देखेंगे। सबसे पहले है इस चार्ट के अंतर्गत देखिए कर्मचारी का अंशदान, तीन तरह के provident fund, statutory provident fund, recognised provident fund, unrecognised provident fund. कर्मचारी का अंशदान वेतन में हमेशा सम्मिलित रहता है। तीनों स्थिति में, चाहे स्टैच्यूटरी Provident Fund हो या रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund हो या अनरिकॉग्नाइज्ड Provident Fund हो। किस प्रकार होता है एक उदाहरण से समझिए। जैसे किसी कर्मचारी का वेतन चालीस हजार रुपये प्रति माह है और दस प्रतिशत पीएफ की Provident Fund की कटौती की जाती है, तो उसको जो राशि प्राप्त होगी नेट शुद्ध राशि वो छत्तीस हजार, लेकिन वेतन उसका कितना माना जाएगा चालीस हजार, क्योंकि चार हजार रुपये जो Provident Fund का काटा गया वो वेतन में सम्मिलित रहेगा, वेतन का भाग माना जाएगा। अब आता है नियोक्ता का अंशदान। चार हजार रुपये कर्मचारी के कट गए तो चार हजार रुपये नियोक्ता दे रहा है। तो ऐसी स्थिति में देखिए वैधानिक Provident Fund वेतन में सम्मिलित नहीं होता, यानी कि वो वेतन का भाग नहीं माना जाएगा यदि recognised sorry statutory Provident Fund है तो। रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund प्रमाणित Provident Fund है, वेतन में बारह प्रतिशत से अधिक सम्मिलित होता है। Up to twelve percent exempted, more than ten percent of salary will be part of the salary income. यदि नियोक्ता ने कहीं कहीं जो नियोक्ता है वो बीस बीस परसेंट पच्चीस परसेंट अपने कर्मचारियों को Provident Fund में देते हैं। मान लीजिए कोई नियोक्ता अपने कर्मचारी को बीस प्रतिशत Provident Fund में, रिकॉग्नाइज Provident Fund में अंशदान देता है, तो उस स्थिति में जो आठ प्रतिशत आधिक्य की राशि है वो कर योग्य होगी, यानी कि वेतन का भाग मानी जाएगी। अगर अनरिकॉग्नाइज्ड Provident Fund है तो नियोक्ता का अंशदान जो है सम्मिलित नहीं होगा। तो मुख्य रूप से जो बात समझनी है कि रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund, प्रमाणित Provident Fund में वेतन के बारह प्रतिशत से अधिक राशि सम्मिलित होगी, वेतन का भाग माना जाएगा। अब जो नियोक्ता का अंशदान एवं कर्मचारी का अंशदान, दोनों का अंशदान मिला के सम्मिलित अंशदान नियोक्ता द्वारा कहीं विनियोजित किया जाता है, उस पर ब्याज प्राप्त होता है। तो उस ब्याज के संबंध में क्या नियम है वो हमें देखना है। जो जमा ब्याज प्रतिवर्ष प्राप्त होता है, नकद नहीं, ये कर्मचारी के खाते में जमा होता है। फंड में प्रतिवर्ष जमा होने वाला ब्याज, स्टैचुरी provident fund यानी कि वैधानिक जो provident Fund है उसमें यदि ब्याज प्राप्त होता है तो वेतन में सम्मिलित नहीं होगा, पार्ट ऑफ the income यानी कि पार्ट ऑफ द सैलरी नहीं माना जाएगा। रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund है, ऐसी स्थिति में एकत्रित राशि पर 9.5% से अधिक जमा होने वाला ब्याज वेतन में सम्मिलित होगा और अनरिकॉग्नाइज्ड वेतन में सम्मिलित नहीं होता। तो मुख्य रूप से जो बात समझनी है वो ये, नियोक्ता का अंशदान यदि 12% से अधिक है तो रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund में हम वेतन का भाग मानेंगे, और यदि रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund में जमा होने वाला ब्याज 9.5% से अधिक है, एकत्रित जो राशि है, कम्युलेटेड जो अमाउंट है, तो उस स्थिति में जो 9.5% से अधिक ब्याज है वो वेतन में सम्मिलित होगा। अब आप देखिए कि रिकॉग्नाइज्ड और अनरिकॉग्नाइज्ड Provident Fund में employers contribution and interest exempted सम्मिलित नहीं होगा। केवल विशेष रूप से जो है समझना है रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund को, जिसमें employers contribution more than 12% taxable and interest on that more than 9.5% is taxable. ये तो बात थी कि जब नियोक्ता कार्यरत है। अब नियुक्त सॉरी सॉरी नियुक्त नहीं, कर्मचारी कार्यरत है, कर्मचारी कार्यरत है। अब यदि कर्मचारी सेवानिवृत्त हो जाता है या अपना वर्तमान नियोक्ता को छोड़कर किसी अन्य जगह कार्य करने लग जाता है, उस स्थिति में नियोक्ता द्वारा उसको जो recognise Provident Fund, statutory Provident Fund और अनरिकॉग्नाइज्ड Provident Fund में जो जमा राशि है नियोक्ता उसका कर्मचारी को भुगतान करता है, तो उसके संबंध में क्या नियम है, अर्थात अवकाश प्राप्ति पर मिलने वाली एकत्रित राशि, उसके संबंध में हम देखते हैं। यदि स्टैचुरी Provident Fund है तो वेतन में सम्मिलित नहीं, यानी कि वेतन का भाग नहीं माना जाएगा। रिकॉग्नाइज्ड में जो आ, कुछ रूल्स हैं वो हमें समझने होंगे, वो क्या है वो देखिए। यदि किसी कर्मचारी ने पाँच वर्ष नौकरी करने पर कर ली है तो वो रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund वेतन का भाग नहीं होगा। कम अवधि होने पर यदि ऐसे कारण से नौकरी छोड़ी गई हो जिस पे कर्मचारी का नियंत्रण नहीं हो तो भी सम्मिलित नहीं होगा। अर्थात ऐसा कोई रिट्रेंचमेंट कर दिया गया या कंपनी बंद हो गई और किसी कर्मचारी को तीन साल बाद ही निकाल दिया गया हो और पाँच वर्ष की शर्त तो कंप्लीट कर नहीं पा रहा, लेकिन ये काम कर्मचारी के नियंत्रण में नहीं था, नियोक्ता ने उसको निकाल दिया क्योंकि वो फैक्ट्री या जो भी है संस्थान वो बंद हो चुका, तो उस कंडीशन में वेतन में सम्मिलित नहीं होगा। पहली शर्त पाँच साल की नौकरी पूरी होनी चाहिए, अन्यथा कर योग्य है। लेकिन कर्मचारी के नियंत्रण में नहीं होने पर पाँच साल की शर्त पूरी नहीं होती तो वेतन में सम्मिलित नहीं। यदि किसी कर्मचारी ने पाँच साल की शर्त पूरी नहीं की, कहीं तीन साल की नौकरी की, उसके पश्चात दूसरे नियोक्ता के यहाँ नौकरी प्रारंभ कर दी और पहले नियोक्ता के प्रमाणित Provident Fund में कर्मचारी के व्यक्तिगत खाते का शेष दूसरे नियोक्ता द्वारा रखे गए प्रमाणित Provident Fund में हस्तांतरित कर दिया जाए तो सम्मिलित नहीं करेंगे। तो शर्त क्या थी? पाँच साल की नौकरी करें। यदि पाँच साल की नौकरी नहीं की, मान लीजिए किसी कर्मचारी ने चार वर्ष सेवाएँ दी और उसके पश्चात अपना नियोक्ता परिवर्तित कर लिया, कहीं दूसरी कंपनी में ज्वाइन कर लिया, तो पूर्व नियोक्ता से चार वर्ष का जो Provident Fund का बैलेंस था वो नए नियोक्ता के यहाँ यदि ट्रांसफर कर दिया जाता है Provident Fund अकाउंट में, तो उस स्थिति में ये जो राशि है कर योग्य नहीं होगी, क्योंकि वो निरंतर उसके यहाँ चलती जाएगी। दूसरे नियोक्ता की नौकरी छोड़ते समय यदि दोनों नियोक्ताओं के यहाँ की गई नौकरी की अवधि मिलाकर पाँच वर्ष हो गई है तो हम सम्मिलित नहीं करेंगे। अब बात आती है यदि इस फंड की राशि धारा एटीसीसीडी में वर्णित पेंशन कोष में अंतरित कर दी जाए तब भी सम्मिलित नहीं करेंगे। तो मुख्य रूप से जो बात समझनी है, एकत्रित एकमुश्त जो राशि प्राप्त होती है अवकाश मिलने पर, अवकाश प्राप्ति पर, रिकॉग्नाइज Provident Fund है तो पाँच वर्ष की निरंतर सेवा होनी चाहिए, उस स्थिति में सम्मिलित नहीं करेंगे। पाँच वर्ष का सेवा काल नहीं है तो दूसरे नियोक्ता के यहाँ आपने वो Provident Fund का balance transfer, recognise Provident Fund का बैलेंस ट्रांसफर कर दिया है तो वेतन में सम्मिलित नहीं करेंगे। यदि पाँच वर्ष से कम की सेवा अवधि लेकिन कर्मचारी के नियंत्रण में न होने के कारण नियोक्ता द्वारा इसको या कर्मचारी के नियंत्रण में न होने के कारण उसको निकाल दिया गया है तो भी सम्मिलित नहीं करेंगे। यदि इन शर्तों की पूर्ति कर दी जाती है तो उस स्थिति में वो रिकॉग्नाइज Provident Fund जो है वेतन का भाग नहीं माना जाएगा, अर्थात कर योग्य नहीं होगा।
अब आता है अनरिकॉग्नाइज्ड Provident Fund, अप्रमाणित जो भविष्य निधि है उसके बारे में। वहाँ एक मुश्त राशि प्राप्त होती है तो नियोक्ता का अंशदान एवं उसका ब्याज सम्मिलित होता है। Employers contribution and interest thereon will be included in the salary या पार्ट ऑफ द सैलरी. कर्मचारी का अंशदान कर मुक्त होगा। Employees contribution will be exempted, क्योंकि वो हमने पहले ही शामिल कर लिया। अंशदान के ब्याज पर अन्य साधनों से आय शीर्षक के अंतर्गत कर योग्य है। देखिए, इसमें सबसे पहली बात, employers contribution and interest will be exempted या not included. Employees contribution in URPF unrecognised Provident Fund exempted, not included, यानी कि इसमें सम्मिलित नहीं करेंगे। But interest thereon, thereon means जो कर्मचारी का अंशदान है उस पर जो ब्याज प्राप्त हुआ वो ब्याज हमारे अन्य साधनों की आय शीर्षक के अंतर्गत टैक्सेबल होगा, कर योग्य होगा। Income from other sources head के अंतर्गत वो ब्याज, कर्मचारी के अंशदान का ब्याज कर योग्य होगा। अब बात आती है हस्तांतरित जो शेष वो क्या है। यदि कोई नियोक्ता अपने प्रमाण अप्रमाणित Provident Fund को कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स द्वारा अनुमोदित करवा लेता है तो ऐसा अप्रमाणित Provident Fund अनुमोदन की तिथि से प्रमाणित Provident Fund मान लिया जाता है, यानी कि रिकॉग्नाइज्ड Provident Fund मान लिया जाएगा। अप्रमाणित Provident Fund के प्रमाणित Provident Fund हो जाने पर उसमें जमा राशि का कुछ भाग प्रमाणित Provident Fund में हस्तांतरित कर दिया जाता है, उसे कहते हैं हस्तांतरित शेष, ट्रांसफर्ड बैलेंस। इसके बारे में क्या नियम है, कितना कर योग्य होगा, वो हम देखते हैं। हस्तांतरित शेष का केवल उतना भाग ही कर योग्य होगा जो इस अप्रमाणित Provident Fund को प्रारंभ से प्रमाणित माने जाने की दशा में प्रत्येक वर्ष कर योग्य हो, होता है। जो भी हमारे नियम है 9.5% का और उसके बाद 12% ब्याज के संबंध में आयकर अधिकारी बोर्ड द्वारा बनाए गए नियमों के तहत प्रत्येक वर्ष के लिए ऐसी राशि की गणना करेगा और फिर उनका योग करेगा। देखिए, आयकर अधिनियम के अंतर्गत जो निर्धारित प्रतिशत है, जैसे कंट्रीब्यूशन जो है रिकॉग्नाइज Provident Fund में एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन 12% तक है, वो एग्जेम्प्टेड है। इंटरेस्ट ऑन देन उस पर 9.5% है, लेकिन ये बदलता रहता है, उस नियमों के हिसाब से हम इसको देखेंगे। तो कर्मचारी द्वारा गत वर्ष में प्राप्त मानी जाएगी जिसे अप्रमाणित Provident Fund को प्रमाणित किया जाता है, उसी वर्ष के कर्मचारी की आय में सम्मिलित की जाएगी।
तो जो हमने कैलकुलेशन की, चाहे जो भी दर निर्धारित पूर्व में थी उनके हिसाब से, तो कर्मचारी द्वारा गत वर्ष में प्राप्त राशि मानी जाएगी। उक्त राशि के अलावा जो राशि शेष बच जाती है वह कर मुक्त होगी, परंतु भूतकाल में कर्मचारी द्वारा दिए गए कर के संबंध में अन्य कोई छूट वापसी के रूप में या अन्य किसी रूप में नहीं दी जाएगी। अर्थात पिछले वर्षों के कर्मचारी के अंशदान के संबंध में धारा 80C अथवा अब तो प्रभाव में नहीं है 88 की कटौती नहीं दी जाएगी। Thank you.